बात करेंगे अगर गुरु और शनि आपकी कुंडली में तीसरे भाव में स्थित हों दोनों युति करके, तो इसके क्या-क्या परिणाम हो सकते हैं। तीसरे भाव में जब भी Jupiter या सैटर्न या फिर सैटर्न या फिर Jupiter दोनों साथ आते हैं तो ऐसे में आपकी मेहनत थोड़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। आपको हालांकि मैनेजमेंट का काम करने का काफ़ी अच्छा यहाँ पर सलीका होता है, लेकिन कुछ हद तक आपकी मेहनत को ज़्यादा बढ़ा देते हैं, क्योंकि जो शनि वो आपकी मेहनत को कहीं ना कहीं स्लो करने का काम करते हैं। अगर शनि यहाँ वक्री हुआ तो ज़्यादा अच्छा है, लेकिन अगर मार्गी हुआ तो वो कुछ प्रॉब्लम कर सकता है। अब Jupiter का यहाँ पर होना बहुत ही ज़्यादा अच्छा है आप लोगों के लिए, लेकिन शनि क्योंकि इनके रिजल्ट को प्रभावित अवश्य करेंगे जब वो साथ में होंगे। अगर शनि वक्री हुए Jupiter के साथ और Jupiter मार्गी स्थिति में हुआ, नॉर्मल स्थिति में हुआ, तो फिर बहुत अच्छा है, अदरवाइज आपको काफ़ी सारी कठिनाइयों का सामना करना पड़ेगा। तो भाई बहनों के साथ एक जो संबंध है उसमें बहुत ज़्यादा हम कह सकते हैं कि एक खींचतान सी रहेगी आपके, और एक उदासीनता सी स्थिति जैसे बनी रहेगी। कुछ ज़्यादा आप उनसे बोलेंगे नहीं, उनसे कुछ आपको लाभ नहीं होगा और आप भी उनको कुछ ज़्यादा सपोर्ट नहीं कर पाएंगे जीवन में। तो एक जो मिसअंडरस्टैंडिंग है या हम कह सकते हैं विचारों की जो भिन्नता है, मतभेद है विचारों का, वो कुछ हद तक बना हुआ रहेगा। इसी तरीके से आप अपने आसपास में देखेंगे बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट माहौल में आप जी रहे हैं। इसका मतलब अगर शनि और गुरु तीसरे भाव में बैठे हैं तो, या आप अपनी खुद की खुद की एफर्ट से या खुद के प्रयासों से रिश्तों को इस प्रकार से बहुत ज़्यादा जटिल बना देते हैं। तीसरे भाव में Jupiter और सैटर्न है तो आप नए ज्ञान को या नई चीज़ों को बहुत जल्दी ग्रहण करेंगे और इसको आप यूज हालांकि धीरे-धीरे करेंगे, लेकिन ये एक स्टडी के पर्पज से अगर देखा जाए तो बहुत ही अच्छी युति है। जातक को काफ़ी ज़्यादा नॉलेज होता है, लेकिन वो चीज़ों को धीरे-धीरे ही ग्रहण करेगा, वो धीरे-धीरे ही पढ़ेगा। तो उसकी पढ़ाई में हो सकता है कि इवन ब्रेक लगे या फिर उसकी पढ़ाई बहुत ज़्यादा स्लो चलती हो, बट वो जो सीखेगा काफ़ी सॉलिड ज्ञान उसको होगा। तीसरे भाव में ये दोनों हैं तो आपकी मेहनत करने की जो प्रवृत्ति है वो बहुत ज़्यादा होती है और आप कितनी भी मेहनत कर लें लेकिन आपको लगता ही नहीं कि आपने बहुत ज़्यादा मेहनत कर ली है किसी काम के लिए। साथ ही साथ ये युति अगर आपके Third House में बनी हुई है तो आपको अपना एफर्ट बहुत ज़्यादा लगाना पड़ेगा अपने जीवन में आगे बढ़ने के लिए। और अगर आपको थर्टी या थर्टी फाइव से पहले अपने जीवन में ग्रोथ चाहिए या सक्सेस चाहिए तो इसके लिए एक्स्ट्रा हार्डवर्क लगाने की ज़रूरत पड़ जाएगी आप लोगों को। अगर अब आपको ये देखना है कि यहाँ पे कौन-कौन सी राशि में ये दोनों बैठे हुए हैं, हो सकता है कि Jupiter वो सैटर्न की राशि में हो, सैटर्न के साथ हो, तो Jupiter का यहाँ पर अच्छा होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तभी जाकर आपको इस कंजक्शन के Third House के परिणाम अच्छे मिल सकते हैं, अदरवाइज कुछ हद तक प्रॉब्लम्स जरूर आएंगी। तीसरे भाव में ये कंजक्शन है तो आप रिस्क जरूर लेंगे जीवन में, ऐसा नहीं रिस्क नहीं लेंगे, लेकिन बहुत ही कैलकुलेटेड रिस्क और बहुत ही ज्ञान के आधार पे, यानी अपने ज्ञान के आधार पे आप चीज़ों को परखेंगे। उसके बाद जब आपको सही लगेगा कि आप सही जगह रिस्क ले रहे हैं तो आपके लिए वो स्थिति कुछ हद तक नॉर्मल हो जाती है कि आप रिस्क लेना चाह रहे हैं और आप रिस्क वहाँ ले भी सकते हैं।
बट अगर आपको लग रहा है कि बहुत ज़्यादा हाईली रिस्क की आप कोई काम कर रहे हैं तो वहाँ पे कभी-कभी आप कम ही जाएंगे। और पैसे के मामले की जहाँ पर बात आती है कि आप पैसे के मामले में रिस्क लेंगे तो ऐसा नहीं होगा, आप पैसे की रिस्क यहाँ पर बहुत ही कम लेना चाहेंगे। बाकी आप मेहनत करने के मामले में आगे हो सकते हैं, लेकिन धन संबंधी रिस्क है वो आप कम से कम लेना चाहेंगे। साथ ही इस कंजक्शन की वजह से कभी-कभी आपके इधर-उधर के टूर होते ही रहेंगे। काफ़ी बार आपके टूर डिले भी होंगे, जिससे आपको कुछ परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। या आपकी लाइफ में ऐसा होगा जब आप कहीं लॉन्ग डिस्टेंस टूर पर गए हैं लेकिन आप स्टक हो जाते हैं कहीं ना कहीं। कुछ भी ऐसा रीजन हो सकता है जिसकी वजह से आपको शायद आगे साधन नहीं मिल रहा हो, या आपके मिसमैनेजमेंट की वजह से कुछ गड़बड़ हो गई हो, या और कोई परेशानी आपको रास्ते में चलते हुए आ गई हो। तीसरे भाव में समझ लो जब भी सैटर्न या Jupiter दोनों युति कर रहे हैं तो ऐसे में आपको हर क्षेत्र में लाइफ में सक्सेस होने की चाहत होती है, जातक में मेहनत करने की चाहत और ज़्यादा बढ़ जाती है, बट उसको उसकी मेहनत के अनुसार रिजल्ट नहीं मिलते। साथ ही साथ आपको ये कोशिश करनी चाहिए कि आपका जो रवैया है अपने भाई बहनों के साथ, पड़ोसी, रिश्तेदारों के साथ, वो थोड़ा सा कठोर नहीं होकर थोड़ा लचीला होना चाहिए, जिससे आपको उनसे समय-समय पर सहायता मिलती रहे। साथ ही आपको अंतर्ज्ञान बहुत ज़्यादा होगा, इंट्यूशन पावर आपकी बहुत ज़्यादा होगी, आध्यात्मिक कार्यों में आप बहुत ज़्यादा रुचि लेंगे और ज्ञान के मामले में आप बिल्कुल टॉप पे होंगे। ज्ञान ज़्यादा से ज़्यादा ग्रहण करना चाहेंगे, सूचनाएं आप ज़्यादा से ज़्यादा ग्रहण करना चाहेंगे और कहीं ना कहीं अपने ज्ञान का प्रसार करने में भी आप आगे रहेंगे। तो हो सकता है कुछ आपका जो कम्युनिकेशन का तरीका है वो स्लो हो, लेकिन आपको जो ज्ञान होगा काफ़ी सॉलिड होगा और आपकी एफर्ट से आपने जीवन में आप बहुत कुछ हासिल करेंगे। भले ही आप स्लो हासिल कर रहे हैं जीवन में, प्रोग्रेस भले ही आपकी काफ़ी स्लो है, लेकिन आप जीवन में बहुत कुछ हासिल करने वाले हैं इस कंजक्शन की वजह से। अब आपको हमेशा ये लगेगा कि आपके एफर्ट में या तो कमी रही है या आपने जो कुछ हासिल किया है उसमें कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ कमी अवश्य रही है, तो संतुष्ट तो आप कभी भी नहीं होंगे। इस प्रकार का जातक अगर वो ओल्ड एज में भी चला जाए तो ओल्ड एज में भी वो काफ़ी मेहनत कर लेता है और इस प्रकार के जातक अपनी हेल्थ के प्रति भी काफ़ी ज़्यादा कॉन्शियस नजर आते हैं। लेकिन इस कंजक्शन की वजह से जो कभी-कभी आपको दिक्कतें आएंगी वो आपका मिसमैनेजमेंट अगर हो गया किसी भी काम में तो उसमें फिर एक्स्ट्रा एफर्ट देना पड़ेगा आप लोगों को। साथ ही साथ कभी धन संबंधी मामलों में आप बहुत ज़्यादा लचीले नहीं होकर कठोर हो सकते हैं, तो कभी-कभी आपको कंजूस व्यक्ति के रूप में देखा जा सकता है धन संबंधी मामलों में। लेकिन आपको इस कंजक्शन की वजह से काफ़ी बार सिचुएशन ऐसी क्रिएट हो जाएगी जीवन में जहां पर आपको बहुत ज़्यादा खर्चों का या अनियोजित खर्चों का सामना भी करना पड़ेगा, लेकिन आप इसके लिए तैयार रहेंगे, इसके लिए आप पहले से ही तैयारी करके रखेंगे। तीसरे भाव में अगर ये कंजक्शन है तो आपको ये देखना जरूरी है कि शनि और गुरु कौन-कौन से भावों के आपके कुंडली में स्वामी बन रहे हैं। अगर लगन के स्वामी इनमें से कोई भी हैं तो फिर आपको ज़्यादा मेहनत करवा देते हैं और आप बहुत ज़्यादा मेहनती होंगे। अगर टेंथ हाउस के स्वामी इनमें से कोई भी हैं तो आपको करियर के मामले में ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत पड़ जाएगी। या फिर मान लीजिए पंचम के स्वामी कोई भी इनमें से हैं तो आपको संतान, एजुकेशन, इन सब के लिए ज़्यादा एफर्ट करने पड़ सकते हैं। प्रेम संबंधों में आपको असफलता मिल सकती है।
साथ ही साथ आपको जो नॉलेज होगा, नॉलेज के मामले में हालांकि एक अलग प्रकार का नजरिया आप लोगों का रहेगा, एक अलग प्रकार की सोच आपकी रहेगी और आपको आध्यात्मिक नॉलेज भी काफ़ी ज़्यादा होगा। आप अपनी पर्सनल लाइफ में हमेशा नियमों के अनुसार चलने वाले होंगे। ये कंजक्शन जब भी हो तो जातक को काफ़ी ज़्यादा उदार प्रकृति का, उदार प्रवृत्ति का बना देता है काफ़ी बार। तो ऐसा जातक दूसरों की हेल्प बहुत ज़्यादा करेगा, दूसरों के लिए एनी टाइम ऐसा जातक हमेशा हेल्प करने के लिए तैयार ही रहेगा, भले ही वो खुद को नुकसान पहुंचा ले लेकिन वो दूसरों को हेल्प अवश्य ही करे। तीसरे भाव में जब ये कंजक्शन हो तो जातक उच्च अध्ययन में कभी-कभी काफी बाधाओं का सामना करता है या वो आगे जाके बहुत मेहनत करने के बाद ही उच्च अध्ययन में उसको सफलता मिलती है। साथ ही साथ अगर वो विदेश में सेटल होना चाहे तो काफी ज्यादा डिले हो जाता है, उसके विदेशी यात्रा को भी काफी ज्यादा डिले हो जाता है कभी-कभी। तो जातक को इवन काफी बार फ्रस्ट्रेट होना पड़ेगा इस कंजक्शन की वजह से। लेकिन आप अपना ज़्यादा जितना ज़्यादा एफर्ट लगाने की कोशिश करेंगे, जितना ज़्यादा मेहनत करने की कोशिश करेंगे, कभी-कभी आपकी मेहनत खराब चली जाएगी, गलत दिशा में चली जाएगी। तो इसका आप प्रयास करें कि आप सही दिशा में टारगेट करके मेहनत कर रहे हैं। साथ ही साथ देखिए, एक इस कंजक्शन जो खास बात है, जातक एक निर्णय जब ले लेता है तो वो उस पर अडिग रहता है, ये बहुत खास बात है। और Third House में इस प्रकार का कंजक्शन बनने की वजह से आपको यही करना चाहिए कि आप पहले अच्छे से सोच समझ के एक निर्णय ले लीजिए और उसके ऊपर आप टिके रहिए। अगर आप उस पर टिके नहीं रहते हैं तो आपको फिर एक्स्ट्रा एफर्ट लगाने पड़ेंगे। तो ऐसे जातक जो अपने निर्णय पे लंबे समय तक टिके रह सकते हैं, लंबे समय तक वो एक ही योजना पे कार्य कर सकते हैं, उन लोगों को ज़्यादा जल्दी सफलता मिलने के चांसेस बन जाएंगे इस कंजक्शन की वजह से। साथ ही साथ कहीं ना कहीं ये कंजक्शन आपके जो फैमिली रिलेशन है, जो आपके डोमेस्टिक रिलेशनशिप है, जो आपके मैरिड लाइफ है, उन सबको भी काफ़ी ज़्यादा प्रभावित करेगा। तो हो सकता है कि एक रिलेशनशिप में भी कुछ हद तक एक्स्ट्रा डिमांडिंग नेचर आपका हो सकता है या आपके जीवन साथी का कुछ ऐसा नेचर हो सकता है। अब ये कंजक्शन कभी-कभी आपकी मैरिज को काफ़ी ज़्यादा डिले कर देता है या इवन ऐसा भी हो सकता है कि आपको लगता है कि आप अपने जीवन में अभी तक सक्सेसफुल नहीं हुए, तो आपकी जो चाहत है सक्सेसफुल होने को लेके या जीवन में एक बहुत बड़े पद तक पहुंचने को लेके, वो अभी पूरी नहीं हुई है। अब आप उसको पूरा करना चाहेंगे तो इसके लिए आपको एफर्ट लगाना पड़ेगा, मेहनत करके आगे जाना पड़ेगा। उसके बाद आप मैरिज वगैरह वो सब करेंगे। तो मैरिज डिले होना, पार्टनरशिप का डिले होना, बिजनेस का डिले होना, बिजनेस का स्लो ग्रोथ होना, ये सब देखने को मिल सकता है। कभी-कभी इस प्रकार के कंजक्शन की वजह से जीवन साथी की हेल्थ को लेकर भी काफ़ी सारी दिक्कतें आएंगी। लेकिन ये कंजक्शन जो आपको सबसे बड़ी बात जो देता है, कॉन्फिडेंस और साहस हमेशा देता रहेगा। ये कंजक्शन कैसा भी हो लेकिन आप कभी भी जीवन में हारेंगे नहीं, कितनी भी खराब परिस्थितियों का आप सामना कर लें लेकिन आप अंदर से कभी नहीं टूटेंगे और आप हमेशा टूटने के बाद भी वापस खड़े हो जाएंगे। तो ये बहुत खास बात है इस कंजक्शन में। अब देखिए यहाँ पे हम अगर दृष्टियों की बात करें तो सबसे पहले हम शनि को ले लेते हैं। शनि की दृष्टि पंचम भाव पे पड़ेगी, तीसरी दृष्टि जो पंचम भाव पे जाएगी, तो पंचम भाव पर जाने की वजह से कभी-कभी जातक अपनी संतान के प्रति बहुत ज़्यादा ओवर केयरिंग वाले होगा, ओवर केयरिंग वाला नेचर रखेगा।
और प्रेम संबंधों के मामले में जातक बहुत ज़्यादा सीरियस होगा, लेकिन जातक को उस वे में सफलता नहीं मिलेगी जिस प्रकार से जातक जितना सीरियस हो रहा है प्रेम संबंधों के लिए। तो आपके प्रेम संबंधों में या तो आपकी रुचि रहनी नहीं है, अगर रुचि रहती भी है तो आप अगर किसी के साथ प्रेम संबंध स्थापित कर लेते हैं एक बार, उसको आप कभी नहीं छोड़ेंगे, लेकिन सामने वाला ही भले ही आपको छोड़ दे। इसके अलावा आप ईमानदार बहुत ज़्यादा होंगे, अपने एफर्ट में, अपने पूरे ओवरऑल लाइफ में आप बहुत ज़्यादा ईमानदारी दिखाएंगे हमेशा। इस प्रकार के कंजक्शन की वजह से कभी-कभी आपको हो सकता है कि गलत निर्णयों का शिकार होना पड़े, क्योंकि आप कभी-कभी जल्दबाजी कर जाते हैं। तो अपने ऊपर नियंत्रण रखना बहुत ही ज़रूरी है। साथ ही आपकी जो इंट्यूशन है काफ़ी स्ट्रांग हो सकती है, आपको बहुत कुछ ऐसे आध्यात्मिक नॉलेज सीखने के लिए प्रेरित करेगा इस प्रकार का कंजक्शन। तो आपकी जो एजुकेशन है, हो सकता है कि आपने एजुकेशन के साथ साथ कोई और भी साथ में कुछ ऐसे एजुकेशन ग्रहण करी है या कुछ ऐसा ज्ञान ग्रहण करा होगा जो आपके जीवन भर काम आएगा। भले ही वो आपके जॉब में काम नहीं आएगा, लेकिन आपकी पर्सनल लाइफ में काफ़ी काम आएगा आप लोगों के। तो ज्ञान की प्रधानता इस कंजक्शन की वजह से हमेशा बढ़ जाती है। अब इस प्रकार के जातक अगर कहीं भी पैसा इन्वेस्ट करें तो उनको उतना ज़्यादा लाभ होने के चांसेस नहीं रहते कभी-कभी, या वो पेशेंस नहीं रख पाते। उसके बाद शनि देखेंगे आपके नाइन्थ हाउस को। नाइन्थ हाउस को जब ये देख रहे हैं तो पिता के साथ थोड़े से टाइट रिलेशनशिप रहेंगे। उच्च अध्ययन में मेहनत के बाद ही सफलता मिल पाएगी। उच्च अध्ययन के लिए अगर विदेश जाना हो तो आपको काफ़ी डिले हो सकता है। तो हो सकता है कि एक नॉर्मल एज जिसमें हम उच्च अध्ययन के लिए जाते हैं हमेशा, उस एज के बाद में आप उच्च अध्ययन के लिए जा रहे हो और बीच में आपने कुछ साल का गैप दे दिया हो। इसके बाद देखें तो आध्यात्मिक कार्यों में रुचि ज़्यादा रहेगी। और फिर शनि देखते हैं बारहवें भाव को। बारहवें भाव को देखने की वजह से जातक का फॉरेन सेटलमेंट काफ़ी डिले से होगा। जातक को कभी कोई हेल्थ इश्यू आता है तो हेल्थ इश्यू में उसको काफ़ी सहायता मिल जाएगी। जातक लंबे समय तक हॉस्पिटल वगैरह में एडमिट नहीं रहेगा, वो खुद के ऊपर बहुत ज़्यादा लाइफ में डिपेंड रहेगा, लाइफ में खुद के बल पे बहुत कुछ करेगा। अब शनि द्वारा ये बारहवें भाव को देखने की वजह से कभी-कभी आपकी जो मेहनत है वो जाया हो जाएगी, यानी वो आपके कोई काम नहीं आने वाली है। Jupiter की जहाँ तक बात करें तो Jupiter यहाँ पर जितना ज़्यादा अच्छा होगा, जितना ज़्यादा अच्छी कंडीशन में बैठा हुआ होगा, उतना फ़ायदा है। अगर शनि वक्री हुआ तो आपको शनि वक्री होने का भी यहाँ बहुत फ़ायदा देखने को मिलेगा। अब Jupiter सेवन्थ हाउस को देखेंगे। सेवन्थ हाउस को देखने से देखिए, जब वो शनि के साथ हैं तो जीवन साथी के साथ रिलेशनशिप थोड़े टाइट रहने ही वाले हैं। अगर आपका सप्तम भाव भी खराब हो गया और सप्तम में भी आपका डिस्टर्ब हो गया चार्ट में, तो निश्चित रूप से आपकी मैरिड लाइफ को लेके आपको बहुत स्ट्रगल करना पड़ेगा। मैरिड लाइफ में बहुत ज़्यादा कॉम्प्रोमाइज़ करके आप लोगों को जीना पड़ेगा। बात करें अगर हम बिजनेस की, तो बिजनेस भी आपका इतना जल्दी ग्रो नहीं होने वाला, आपको डेली डेली बहुत ज़्यादा मैनेज करना पड़ेगा काम को। साथ ही साथ आपके जो लोगों से रिलेशन है, आपकी सोसाइटी या दूसरे लोगों से जो रिलेशन है, उनमें भी कहीं ना कहीं आपको ज़्यादा मेहनत के बाद ही सफलता मिल पाएगी। उनके साथ आपके कनेक्शन बना रहे और वो लोग आपको सपोर्ट करते रहें, इस मामले में आपको थोड़ी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ सकती है। फिर Jupiter नाइन्थ हाउस को देखते हैं। नाइन्थ हाउस को देखने की वजह से जैसे कि मैंने बोला, फादर के साथ रिलेशन कुछ हद तक टाइट रहने वाले हैं या आप फादर से थोड़ा मतभेद रखेंगे।
इस प्रकार के कंजक्शन की वजह से कभी-कभी आपके अपने गुरुजनों से भी काफ़ी ज़्यादा मतभेद सामने आ सकते हैं। ये जो कंजक्शन है नाइन्थ हाउस को जब देख रहे हैं दोनों, तो भाग्य का साथ उतना नहीं मिल पाएगा। अगर यहाँ अकेला गुरु होता तो कुछ हद तक भाग्य आपका निरंतर साथ दे देता, लेकिन अब शनि के साथ होने की वजह से अगर शनि वक्री हो तभी कुछ भाग्य से मदद ज़्यादा मिल सकती है। उसके बाद गुरु लाभ स्थान को देखेंगे। लाभ स्थान को देखने की वजह से देखिए जातक को लाभ कमाने की तरफ तो वो प्रेरित करेंगे, लेकिन उसका कोई विशेष टारगेट नहीं होगा, उसके मन में कोई स्पेसिफिक कोई टारगेट लेके वो नहीं चलेगा। तो हो सकता है एक नॉर्मल लाइफ आप जी रहे हो और बहुत ज़्यादा पैसे की आपको चाहत ना हो इस कंजक्शन के होते हुए। तो इस प्रकार के कुछ रिजल्ट्स आप लोगों को देखने को मिलेंगे जब भी गुरु और शनि या फिर शनि और गुरु आपके थर्ड हाउस में दोनों युति कर रहे हो। फिलहाल इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।